हेलो दोस्तों वागत है आपका हमारे चैनल बायोवेदिक्स में और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहत ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे डायबिटीज के मरीजों के लिए होम मेट प्रोटीन पाउडर की जी हां आज हम आपको बताएंगे के डायबिटीज में प्रोटीन पाउडर के क्या क्या फायदे होते हैं और इसे घर पर कैसे तयार किया जा सकता है और फिर इसका सेवन कैसे करना है तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा तो आईए शुरू करते हैं वीडियो और मैं आपको बताओ कि डाइबिटेस में प्रोटीन एक बेहर जरूरी न्यूट्रियंट होता है क्योंकि अगर आपके शरीर म प्रोटीन की कमी बिल्कुल नहीं होने देनी है और इसके लिए आपको प्रोटीन से भरफूर डाइट लेनी है और साथ ही साथ कोई ऐसा प्रोटीन सप्लीमेंट भी लीजिए जो आपके बलड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखने में आपकी सायता करें आप समझ ये के वैसे तो market में बहुत सारे protein powder supplements आते हैं लेकिन उन सबसे बेहतर यह है कि आप अपना protein powder अपने आप ही घर पर तयार करें क्योंकि इसमें ना तो किसी भी प्रकार का additional chemical होगा और ना ही preservative होगा तो आईए जान लेते हैं कि diabetes में lab diet ये protein powder आप घर पर कैसे तियार कर सकते हैं तो सबसे पहले आप समझें कि घर पर protein powder बनाने के लिए आपको चार चीजे चाहिए होगी इसमें सबसे पहले number पर है लगभग 125 ग्राम भुने वे चने और इतने ही मात्रा में यानी 125 ग्राम आपको लेना है रागी काटा 125 ग्राम बादाम लीजिएगा तो देसी बादाम लीजिएगा अमेरिकन नहीं और 125 ग्राम सोयबीन powder लेना है यानि इसनी मात्रा में जब आप इन चारों चीजों को लेंगे तो इससे जो powder बनेगा वो 500 gram बनेगा और इस 500 gram powder को आपको किसी भी स्किती में 10 दिन में खतम कर लेना है क्योंकि ये homemade powder है इसलिए आपको इससे समय रहते खतम करना है और सीमित मातरा में खाना है तो आप समझे के powder बनाने के लिए सबसे पहले भूनेवे चनों को ये जो भूने चने है ये छिलके वाले भूने चने लेने है तो इन भूनेवे चनों को mixi में पीस लिजिए और बारीक powder बना लिजिए और फिर इसके बाद ऐसे ही बादाम को भी पीस कर powder बना लिजिए और फ चारों चीजों को आपस में मिक्स कर दीजिए और फिर इसमें स्वाद के लिए थोड़ी सी मात्रा में इस्टीविया शुगर भी मिला दीजिए ताकि आपको इसका थोड़ा टेस्ट भी बन जाए तो अब इस पौड़र को रोजाना दो चमत सुभा और दो चमत शाम को एक कप बिना फैट वाले दूद के साथ खाना है ध्यान दीजिए और इस प्रोटीन पौड़र का सेवन रेगुलर बेसिस पे कीजिए जैसे बताया गया वैसे तो आज के लिए इतना ही और वीडियो दे वैब बीकली